हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज आपके सामने लो बजट में पावरफुल बाइक 2023 की न्यू Honda Shine 125, दो वेरिएंट और पांच कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। प्राइस की बात करें तो इसकी एक शोरूम कीमत है तिरासी हज़ार एक सौ रुपीज़ और ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है संतानवे हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपीज़ में मुजफ्फरपुर होंडा गोबरसही चौक, यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो। क्या क्या features मिल जाते हैं, mileage कितना देती है, टॉप स्पीड कितने तक जाती है, स्पेसिफिकेशन क्या है, ये सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट से। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको वाइजर मिल जाता है, जिसके नीचे में यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको स्टिकर वर्क दी गई है और काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट मिल जाते हैं, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाते हैं। हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको multi reflector halogen headlamp setup मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के साथ में। और साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो ड्यूअल टोन कलर के आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं, सिल्वर और ब्लू कलर टाइप के। और यहाँ पे आपको बल्ब का फुल्ली फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। सामने से यहाँ पे आप देख सकते हो फुल फाइबर बॉडी का फ्रंट वाला मडगार्ड मिलता है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसके दोनों ओर यहाँ पे आप देख सकते हो रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिलता है। सेफ्टी की बात करें तो जैसा कि ये डिस्क ब्रेक वाला वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको 240 mm डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। निसिम का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग देता है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ से आप इसकी टायर की पैटर्न को चेकआउट कर सकते हो। अस्सी सौ अठारह के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं 18 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और पीछे की ओर चले तो यहाँ भी आप देख सकते हो अस्सी सौ अठारह का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, मतलब कि इसके फ्रंट में और रेयर में दोनों में आपको सेम टायर साइज मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसके डायमेंशंस की बात करें तो विड्थ आपको सात सौ सैंतीस एम एम की मिलती है, लेंथ आपको दो हज़ार छियालीस एम एम का दिया गया और एक सौ चौदह के जी की आपको कर्व वेट मिल जाती है। यहाँ पे आप इसके फ्यूल टैंक पे देख सकते हो होंडा की आपको बैजिंग मिल जाती है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ में। और यहाँ पे आपको काफ़ी खूबसूरत फोर टोन कलर के ग्राफिक्स दिए गए। ये आपको पूरा का पूरा मेटल बॉडी का मिलता है। दस दशमलव पाँच लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है E-20 का। यहाँ पे आप स्टिकर वर्क देख सकते हो, मतलब कि आप बीस परसेंट इथेनॉल ऐड वाला भी फ्यूल डलवा सकते हो। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो। स्विचेस की बात करें तो यहाँ पे आपको इंटीग्रेटेड पासिंग अपर डिपर की स्विच मिल जाती है। टर्न इंडिकेटर हॉर्न की यहाँ पे आप स्विच देख सकते हो। और इस बाइक में आपको वारंट देखने को नहीं मिलता है। काफ़ी सॉफ्ट इसका क्लच देखने को मिल जाता है और क्रोम के फिनिश के साथ यहाँ पे आपको इसका हैंडल बार दिया गया है। इस साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर का आपको इंटीग्रेटेड इंजन किल और सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिल जाता है।
बाकी दोस्तों की में आपको कोई भी बदलाव नहीं किए गए, सेम आपको पुराने वाले की मिल जाते हैं। होंडा की यहाँ पे आप बैजिंग देख सकते हो। कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल्ली एनालॉग टाइप के आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं, स्प्लिट टाइप के। स्पीडोमीटर यहाँ पे आप देख सकते हो, ओडोमीटर आपको देखने को मिल जाता है, इकोनॉमी जोन यहाँ पे आप इसका देख सकते हो। और सेंटर में यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर की वार्निंग, मेन हेडलाइट की वार्निंग आपको मिल जाती है। नीचे साइड में यहाँ पे आपको साइन लिखा मिल जाता है और दूसरी ओर यहाँ पे आपको फ्यूल गॉज दिया गया है। गियर न्यूट्रल की वार्निंग, चेक इंजन की लाइट और यहाँ पे आपको साइड स्टैंड की वार्निंग लाइट भी देखने को मिल जाती है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट अब बात करते हैं इसके सीट कंफर्ट की। तो यहाँ पे आप इसका कुशन देख सकते हो, काफ़ी सॉफ्ट आपको मिल जाता है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। 791 mm का आपको हाइट मिलता है, काफ़ी वाइड सीट दिया गया है और ग्लॉसी ब्लू कलर फिनिश के साथ यहाँ पे आपको इसका सिंगल पीस का ग्रैब हैंडल मिलता है। सीट कवर पे यहाँ पे आप देख सकते हो साइन की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है और नीचे साइड में यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स के वर्क दिए गए। इसके साथ साथ दोस्तों इसके रेयर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम के साथ ये बाइक आती है और हाइड्रोलिक टाइप के आपको फुल्ली एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाते हैं। एग्जॉस्ट की ओर चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेम आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव वाला एग्जॉस्ट मिल जाता है। इसके ऊपर आपको मेटल का मफलर गार्ड दिया गया है क्रोम के फिनिश के साथ। पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, ई एस पी की यहाँ पे आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है और साइड पैनल पे यहाँ पे आपको 125 की स्टिकर वर्क मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री टोन कलर के आपको ग्राफिक्स दिए गए और काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप इसका किक लीवर देख सकते हो। राइडर का आपको नॉन एडजस्टेबल फुटेस्ट मिल जाता है, ब्रेक पैड देख सकते हो। इंजन पे यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है, इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आप देख सकते हो और यहाँ पे आपको इसका कैटलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है। ऊपर साइड में यहाँ पे आप इसका स्पार्क प्लग देख सकते हो, सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है और आपको एक सौ बासठ एम एम के ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाते हैं। तो चलिए फाइनली अब बात करते हैं इसके इंजन और पावर की। तो इस बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I O B D two engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है दस दशमलव सात चार पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है ग्यारह एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। टॉप स्पीड आपको 105 से 110 किलोमीटर के आसपास का देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों Mileage की बात करें जो कि आपके चलाने पे डिपेंड करती है, फिर भी अगर आप इस बाइक को अच्छे से चलाते हो तो ये बाइक आसानी से आपको 65 टू 70 की एमपीएल की Mileage निकाल करके दे देगी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो सबसे पहले यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर का व्यू चेकआउट कर सकते हो। स्ट्रक्चर में आपको कोई भी न्यू अपडेट देखने को नहीं मिलता है। टेल लाइट के ऊपर यहाँ पे आपको होंडा के स्टिकर वर्क मिल जाती है, बल्ब के यहाँ पे आपको टेल लाइट दिए गए हैं। और सबसे अच्छी बात कि आपको फुल्ली फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर मिलते हैं। बाय the way अगर आपका बाइक कभी गिरता भी हो तो टूटने का खतरा बिल्कुल नहीं रहेगा। रिफ्लेक्टर देख सकते हो, नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकते हो।
दूसरी ओर चले तो इस साइड से भी यहाँ पे आप देख सकते हो सीट काउल पे आपको साइन की स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। सीट लॉकर यहाँ पे आप देख सकते हो और लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड दिया गया है और फुल चैन सेट की कवरिंग आपको देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ में। यहाँ पे आप इसका बिल्ड क्वालिटी देख सकते हो, ये भी आपको अच्छा मिल जाता है। पिलियन का एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, राइडर का यहाँ पे आपको नॉन एडजस्टेबल फुटेज दिया गया है। इसके साथ साथ आपको साइड स्टैंड कटअप जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। इंजन पे इस साइड से भी यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है। 125 की यहाँ पे आप स्टिकर वर्क देख सकते हो, ये पूरा का पूरा आपको फाइबर बॉडी का दिया गया जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है। और दोस्तों काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए फाइनली अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही वो है तिरासी हज़ार एक सौ रुपये में और ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है संतानवे हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Muzaffarpur Honda N H अट्ठाईस Gobarsahi Chowk near science college. अगर आप लोग मुजफ्फरपुर से हो या आसपास के किसी भी सिटी से हो और होंडा के किसी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हो तो यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो। अगर आप भी अपनी सिटी के ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। तो thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और gtt technology channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।